मंगरू यादव जब दिल्ली के सब्जी मंडी में सड़ा हुआ प्याज उठाकर उसे जब चना में मिलाकर बनाकर बेचते थे और जब साथ में लिट्टी चोखा बेचते थे, तब उनको इस बात का अंदाजा भी नहीं होगा कि उनका बेटा khesari lalalyadav आने वाले समय में उनको एक दिन ढ़ाई करोड़ की गाड़ी पर घुमाएगा। जब khesarilalyadav के मुंह पर उनका कैसेट घुमाकर मारा गया था और खेसारी को जब उनकी मां की गाली दी गई थी, उस वक्त खेसारी ने कल्पना भी नहीं किया होगा कि एक दिन यही खेसारी भोजपुरी के सफल अभिनेताओं में गिने जाएंगे। अपना परिवार पालने के लिए मंगरू यादव जब गार्ड की नौकरी करते थे, उस वक्त वो सोचे भी नहीं होंगे कि वो अपने बेटे khesarilalyadav पर एक दिन उनको गर्व होगा और एक दिन ऐसा भी आएगा जब वो सीना ठोक कर ये बात कह सकेंगे कि उनका बेटा भोजपुरी इंडस्ट्री का सुपरस्टार khesarilalyadav है। एक ही साड़ी में छह महीना गुजारने वाली चंदा देवी ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि एक दिन उनका पति उनको ढ़ाई करोड़ की गाड़ी पर घुमाएगा और उनको भी ढ़ाई करोड़ की गाड़ी मुंबई जैसे सपनों की नगरी में चलाने का मौका मिलेगा। बाकी आज हम ये सब इसलिए कह रहे हैं क्योंकि khesarilalyadav का एक वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों काफी तेजी से वायरल है और उस वीडियो में दिख रहा है कि khesarilalyadav अपने ढ़ाई करोड़ की गाड़ी लैंड रोवर डिफेंडर में अपने माँ-बाप को बिठाकर अपना गांव घुमा रहे हैं। और ये वीडियो देखने के बाद हर कोई khesarilalyadav की तारीफ कर रहा है और कह रहा है कि खेसारी एक सुपरस्टार होने से पहले एक आदर्श बेटा है और khesarilalyadav को अपनी जिम्मेदारियों का निर्वहन कैसे करना है ये खूब अच्छे से पता है। खेसारी की विशेषता उनको सुपरस्टार बनाती है और उस वायरल वीडियो को देखने के बाद खेसारी के विरोधी भी आज खेसारी की तारीफ करने पर मजबूर हो चुके हैं और सभी लोग खेसारी का ये वीडियो देखने के बाद कह रहा है कि भगवान औलाद दे तो khesarilalyadav जैसा। बाकी आज इस वीडियो में हम इसी बिंदु पर बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। दरअसल khesarilalyadav का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल है, जिसमें दिख रहा है कि खेसारी हाल ही में लिए ढाई करोड़ की गाड़ी लैंड रोवर डिफेंडर से मुंबई से अपने घर बिहार आए हैं और अपनी गाड़ी से उतरते ही खेसारी अपनी माँ का पैर छूते हैं और पैर छूते ही अपनी माँ से खेसारी लिपट कर गले मिलते हैं। उसके बाद खेसारी पिताजी को ढूंढते हुए घर के अंदर जाते हैं और अपने पिता को भी खेसारी झुककर प्रणाम करते हैं। खेसारी के पिताजी मंगरू यादव अपने बेटे खेसारी के गाल पर प्यार से एक पप्पी देते हैं। उसके बाद खेसारी ढाई करोड़ की गाड़ी में आगे अपने पिताजी को बिठाते हैं और पीछे अपनी माँ के साथ खुद बैठकर खेसारी अपने माँ बाप को अपना गांव घुमाते हैं। पीछे पीछे कम से कम दस बारह गाड़ियों का काफिला होता है जो खेसारी की गाड़ी के पीछे चलता है और वो नजारा देखकर आपको लगेगा कि किसी नेता का काफिला गुजर रहा है। बाकी खेसारी के बारे में वीडियो के पीछे इसलिए बात नहीं हो रही है क्योंकि खेसारी ने ढाई करोड़ की गाड़ी पर अपने माँ बाप को घुमाया है।
बल्कि ये वीडियो सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि khesari lalalyadav आज जिस मुकाम पर हैं, इस मुकाम को पाना, महंगी महंगी गाड़ियों में घूमना और अपने घर वालों को घुमाना khesari lalalyadav और उनके घर वालों के लिए आज से 10-15 साल पहले सपने जैसा लगता होगा। और आज वही खेसारी ढ़ाई करोड़ की गाड़ी से अपने गांव जाते हैं। बाकी ये वीडियो सोशल मीडिया पर इसलिए भी खास है क्योंकि ये वीडियो कहीं ना कहीं इस बात का संदेश दे रहा है कि खेसारी इतने बड़े सुपरस्टार होने के बावजूद भी कितने डाउन टू अर्थ हैं। मुंबई से बिहार गाड़ी चला कर आना, ढाई तीन करोड़ की महंगी महंगी गाड़ी में अपने माँ-बाप को घुमाना, अपने माँ-बाप से, अपने साथ वालों से, अपने घर वालों से इतनी विनम्रता से पेश आना, खेसारी की यही विशेषता उनको सबसे अलग करती है। बाकी khesarilalyadav अपने गांव पहुंचकर उस मंदिर में भी जाते हैं जहां khesarilalyadav अपने स्ट्रगल के दौरान अपना कैसेट चढ़ाने जाया करते थे। बताया जाता है कि खेसारी अपने संघर्ष के दिनों हमेशा उस मंदिर में गए हैं, इसलिए खेसारी जब भी बिहार आते हैं, अपने गांव जाते हैं, तो खेसारी उस मंदिर में जाना, उस मंदिर में जाकर शीश झुकाना कभी नहीं भूलते हैं। बाकी khesarilalyadav ने अपने विनम्र व्यवहार से ये साबित कर दिया कि खेसारी न सिर्फ एक अच्छे कलाकार हैं, बल्कि वो एक अच्छे भाई हैं, एक अच्छे बेटे हैं, एक अच्छे पति हैं और एक अच्छे पिता हैं। खेसारी का ये वायरल वीडियो उन सारे बच्चों के मुंह पर तमाचा है जो थोड़ा सा पैसा कमाने के बाद बड़ा इंसान बनते ही अपने माँ-बाप को भूल जाते हैं। लेकिन खेसारी अपनी किसी भी सफलता पर अपने घर वालों को, अपनी पत्नी को, अपने भाइयों को, अपने गुरुजनों को, अपने साथ वालों को अपनी सफलता का श्रेय देना कभी नहीं भूलते हैं। और यही सारी विशेषताएं, यही सारी खूबियां, यही सारी खासियत खेसारी को महान बनाती है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।